Hello students, welcome to the part two video of the first part. आपका जो फर्स्ट पार्ट वीडियो था यहाँ तक पहुँचा था, इसके आगे हम लोग यहाँ प्रोसीड कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए हम लोग पावर स्ट्रोक तक पहुँच चुके थे। पावर स्ट्रोक में आपको मैंने ये बताया था कि चार प्रकार के स्ट्रोक थे, suction, compression, power stroke, exhaust, मतलब चूषण शक्ति, दबाव और बाहर निस्तारण। शक्ति वाले स्ट्रोक में क्या होगा कि जैसे ही फ्यूल जलने की वजह से पिस्टन पे धक्का लगेगा तो पिस्टन क्या होगा कि धक्के से नीचे की तरफ आपका आएगा। नीचे की तरफ जब ये आएगा उस समय पर पिस्टन की जली हुई गैसें क्या होंगी, इस सिलेंडर के अंदर पूरी तरीके से फैल जाएँगी और वापस से ये पिस्टन फिर ऊपर जाएगा। जब ये वापस ऊपर जा रहा होगा उस समय एक बहुत कमाल की घटना घटित होती है। इस पूरे इंजन के अंदर एक प्रकार की मैकेनिज्म या एक प्रकार का सिस्टम लगा होता है जिसको बोलते हैं valve operating mechanism. Valve operating mechanism या वॉल्व के चलाने का एक यंत्रीकरण उसके अंदर लगा होता है। वॉल्व कौन से? यही जो दो वॉल्व लगे हुए हैं। ये वॉल्व दिखने में कैसे होते हैं? ये वॉल्व दिखने में कैसे होते हैं? तो ऐसा समझ लीजिए कि एक, एक, एक रुपए के सिक्के के ऊपर एक डंडी चिपका दीजिए और ऐसे हाथ में उठा लीजिए छतरी की तरह, वो ऐसे ही दिखने में वॉल्व होता है। तो ये वॉल्व जो है वो ऑपरेट करता है किसके थ्रू? वॉल्व की चलाने वाली मैकेनिज्म के अनुसार। और इसकी मैकेनिज्म जो होती है इस फ्लाई व्हील के घूमने से कनेक्टेड रहती है। कैसे कनेक्टेड रहती है आगे वाली क्लासेस में डायग्राम के थ्रू समझेंगे। अभी हम लोगों ने यहाँ पर डायग्राम डिस्कशन नहीं चालू किया है, बहुत कुछ आप लोगों को बताया जाएगा अगले 45 दिनों के अंदर। और आप लोगों ने ऐसी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कभी नहीं पढ़ी होगी, मुझे मेरा आपको दावा है, आप इसको पढ़िएगा समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो आप लोगों ने अभी तक आप लोगों ने केवल कंफ्यूज किया खुद को और आप लोगों को भी लोगों ने कंफ्यूज किया है। अब ये कॉन्सेप्ट क्लैरिटी का समय है। ये हम मेरे से पढ़ने के बाद हमें नहीं लगता कि आपको कभी भी दोबारा कभी भी कहीं पर भी स्टडी करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इतनी आसान भाषा में इतने आसान तरीके से आपके मन के अनुसार आपके चारों तरफ दिखने वाली घटनाओं से रिलेट करके चीज़ों को जब बताया जाता है तो वो बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग रहती है, याद रहती है बहुत दिनों तक। तो जब ये पिस्टन वापस ऊपर की तरफ जाएगा तो कमाल की घटना क्या घटित होगी, ये आउटलेट वॉल्व खुल जाएगा। ये आउटलेट वॉल्व जब ये पिस्टन ऊपर भागेगा भैया तो यहाँ तक आने से पहले ये आउटलेट वॉल्व क्या होगा, खुल जाएगा। जब पिस्टन ऊपर की तरफ भागा, कहाँ से भागा, दो नंबर से कहाँ तक, एक नंबर तक। कहाँ से, दो नंबर से एक नंबर तक। जब दो नंबर से एक नंबर तक भागेगा, आउटलेट वॉल्व खुला है, तो जितनी गैसें जल चुकी हैं, जो यहाँ पर गैस के दाब पड़ने के कारण जो जल गई थी, ये गैसेस यहाँ से बाहर निकल जाएँगी। बाहर निकलने के बाद फिर से वही घटना घटित होगी, पिस्टन वापस नीचे आएगा क्योंकि उसको ये फ्लाईव्हील घसीट के नीचे ले खींच ले आएगा। क्यों ले आएगा? क्योंकि फ्लाईव्हील के अंदर क्या थी, बताए थे आपको क्या थी? रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, घूर्णन गतिज ऊर्जा। ठीक उसी तरह जैसे पंखे में होती है, ठीक उसी तरह जैसे कुम्हार के चाक में होती है, ठीक उसी तरह जैसे लट्टू में होती है। किसी चीज को एक बार घुमा दिया जाता है लेकिन बाद में भी वो थोड़ी देर तक अपनी जगह पर घूमती रहती है, just because of that objects rotational kinetic energy या घूर्णन की गतिज ऊर्जा, घूमने के कारण जो गति है उसकी ऊर्जा, ठीक है। उसी कारण से ये फ्लाईव्हील वापस से इस पिस्टन को क्या करेगा, जब एग्जॉस्ट में जब वापस गैसेस बाहर निकल गई, फिर से ये जब पिस्टन नीचे आएगा तो कौन सी घटना घटित होगी, फिर से सक्शन, चूषण। जब पिस्टन नीचे आएगा तो ये वॉल्व खुल जाएगा, अंदर क्या आएगी, एयर, फिर से पिस्टन ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये जो एयर आई है वो क्या होगी, इतने छोटे से वॉल्यूम में दब जाएगी, दबते ही क्या होगी, गर्म हो जाएगी। गर्म होते ही क्या होगा, फ्यूल इंजेक्टर से बूंद गिर जाएगी, किस चीज की, डीजल की एक बूंद। जैसे ही डीजल की बूंद गिरेगी ये क्या होगा, बूंद, क्योंकि हवा क्या है, गर्म है, बहुत तेज गर्म है। तो गर्म क्यों है, क्योंकि दाब और ताप एक दूसरे के क्या है, समानुपाती हैं। जब आपने किसी बंद आयतन को जोर से दबा दिया तो वॉल्यूम तो कांस्टेंट था, तो दाब और ताप एक दूसरे के समानुपाती हो गए, और दाब और ताप एक दूसरे के समानुपाती होते ही क्या होगा, दाब बढ़ते ही तापमान बढ़ता चला जाएगा। और जब तापमान बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा तो इसके अंदर जैसे ही डीजल की बूंद गिरेगी वो भक्क से देना पकड़ लेगी। गांव में क्या बोलते हैं, भन्ने से आग पकड़ लेगी। वैसे ही यहाँ पर होगा, आग पकड़ लेगी, और जैसे ही आग पकड़ेगी, जैसे ही ब्लास्ट होगा, पिस्टन के ऊपर धक्का लगेगा, पिस्टन फर्र से नीचे भागेगा। जब पिस्टन नीचे भागेगा तो जब पिस्टन नीचे भागेगा तो इस फ्लाईव्हील को भी साथ में घुमा देगा, क्योंकि ये फ्लाईव्हील और पिस्टन जुड़े किससे हैं, इस कनेक्टिंग रॉड से या जुड़ने वाली रॉड से। उसकी वजह से इस फ्लाईव्हील के अंदर क्या पैदा हो जाएगी, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। और ये फ्लाईव्हील लगातार रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी पाता रहेगा फ्यूल के जलने की वजह से, और अपने ही रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी के कारण पिस्टन को ऊपर नीचे कराता रहेगा, और बार-बार फ्यूल अपने आप जलना चालू हो जाएगा और पिस्टन ऑटोमेटिक चलने लगेगा। शुरुआत में तो आपने उसे चलाया, बाइक में पहले आपने किक मारी, कौन सी बाइक में, डीजल वाली बाइक समझ लीजिए, पुरानी वाली जो रॉयल एनफील्ड बुलेट आती थी, या ऐसा समझिए जो डीजल वाले जनरेटर होते हैं, पहले आपने हाथ से घुमाया, लेकिन एक बार जब वो स्वयं से जलकर, फ्यूल जलकर उसके धक्के की वजह से खुद से घूमने लगा, तो आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, अब तो वो चलता रहेगा। उसी तरीके से एक बार आपको चलाना ही पड़ा, बाद में जैसे ही ये एक साइकिल पूरा हुआ, सक्शन कंप्रेशन पावर स्ट्रोक, पावर एग्जॉस्ट, चूषण दबाव शक्ति बाह्य निस्तारण, फिर से चूषण दबाव शक्ति बाह्य निस्तारण या suction compression power exhaust, one two three four, one two three four, बार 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 होता रहेगा और इंजन सड़ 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 चलना चालू कर देगा। और इसी फ्लाईव्हील से जुड़ा हुआ एक शाफ्ट आएगा ऐसे, और इसी, इसी शाफ्ट पे क्या लगा है, पहिया लगा है। तो जब फ्लाईव्हील घूमेगा तो ये शाफ्ट घूमेगा, शाफ्ट घूमेगा तो पहिया घूमेगा, और पहिए के ऊपर आप बैठे हैं और ऐसे ऐसे करके गाड़ी के साथ आगे बढ़ जाएंगे, है ना। तो यही होता है गाड़ी के अंदर। तो आपके पास टोटल यहाँ पर जो इंजन है वो इस प्रकार से आप यहाँ पर समझ सकते हैं। अब ये इंजन था आपका कौन सा, डीजल इंजन, इसलिए इसमें क्या था, फ्यूल इंजेक्टर था, इंजेक्टर था। अगर ये इंजन पेट्रोल इंजन होता तो सक्शन कंप्रेशन पावर एग्जॉस्ट ये तो पेट्रोल इंजन में होगा जो यहां पर है। सक्शन मतलब हवा खींची, कंप्रेशन मतलब दबाई, पावर मतलब इस समय पर कुछ ईंधन जलाया गया, एग्जॉस्ट का मतलब जला हुआ ईंधन जो था उसे बाहर निकाल दिया गया। यही सेम काम आपका पेट्रोल इंजन के केस में भी होगा, लेकिन पेट्रोल इंजन के केस में और डीजल इंजन के केस में थोड़ा सा क्या डिफरेंस है। यहां पर फ्यूल इंजेक्टर है तो पेट्रोल इंजन में क्या है, पेट्रोल इंजन में क्या है। अक्सर आप लोग जब आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होती तो इतना बड़ा सा एक चीज लगा रहता है इंजन के ऊपर, उसको बाहर निकाल के घिस के साफ करके फिर लगाते हैं, उसको स्पार्क प्लग कहते हैं मेरे भाई, मेरे भाई उसे स्पार्क प्लग कहते हैं। और स्पार्क प्लग ठीक उसी जगह होता है जहां डीजल इंजन में इंजेक्टर होता है। स्पार्क प्लग जो होगा उसका काम क्या है, स्पार्क पैदा करना। तो पेट्रोल इंजन में क्या होता है, स्पार्क प्लग होता है। किसके लिए, आग लगाने के लिए, ईंधन में आग लगाने के लिए। यहां पर आग लगाने के लिए हवा को ही गर्म कर दिए, वहां पेट्रोल इंजन में आग लगाने के लिए स्पार्क पैदा कर दिए, ठीक है। तो ये दो प्रकार से ये इंजन आपके ईंधन के आधार पे है। वैसे पेट्रोल इंजन की एक्सप्लेनेशन थोड़ी और है, लेकिन उसको मैं आपकी पेड क्लासेस में उसको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन यहां से आपको मोटा-मोटा ये चीज पता हो चुका है कि suction compression power stroke exhaust, यही आपके चार वन टू थ्री फोर या चूषण दबाव शक्ति बाह्य निस्तारण, यही चार चीजें आपकी किसी भी इंजन में चलती हैं। और एक चीज और बता दें इसी वक्त, डीजल इंजन में जब ये सक्शन वाला काम होता है या चूषण वाला काम होता है तो इनलेट या अंतर्वाही वाल्व खुल जाता है, तो अंदर की तरफ हवा आती है। अगर हवा गंदी प्रवेश कर जाएगी इंजन में तो इंजन के अंदर कचरा ज्यादा बनेगा, इंजन जल्दी खराब होगा।
इसलिए हम लोग डीजल इंजन में किसका इस्तेमाल करते हैं? एयर क्लीनर का। एयर क्लीनर का इस्तेमाल करते हैं। एयर क्लीनर कैसा चीज़ होता है? ठीक वैसा ही चीज़ होता है जैसा आपका आपका मास्क होता है। आप अपनी नाक के ऊपर मास्क लगाते हैं, धूल रुकती है, कीटाणु रुकता है, कंकड़ रुक जाता है, धुआँ रुक जाता है, साफ़ हवा अंदर जाती है। उसी तरीके से इंजन में अगर एयर क्लीनर लगा दिया जाए तो इंजन के अंदर जाने वाली एयर क्या हो जाएगी? धूल रहित, धुआँ रहित, जीवाणु रहित, और इस तरीके से वो हवा क्या होगी? क्लीन जाएगी। क्लीन जाने की वजह से इंजन के अंदर, इंजन के अंदर क्या चीज़ होगा? कचरा या रेजिड्यू ज़्यादा पैदा नहीं होगा, जिसकी वजह से इंजन आपका ज़्यादा दिनों तक काम कर सकता है। तो एयर क्लीनर आपका किसमें लगा होता है? डीजल इंजन में। और पेट्रोल इंजन में कार्बोरेटर होता है, उसी तरीके से एयर क्लीनर वहाँ भी होता है। एयर को क्लीन क्लीन एयर तो सभी में चाहिए, ठीक है। तो क्लीन एयर के लिए एयर क्लीनर इंजन का पार्ट एक प्रकार से होता है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये जो क्लास है बड़ी इंफॉर्मेटिव थी। अगर आप देखें तो कौन कौन से स्ट्रोक होते हैं या किस प्रकार के कार्य होते हैं इंजन के अंदर, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके सक्शन, कंप्रेशन, पावर एग्जॉस्ट, चूषण, दबाव, शक्ति, वायु निस्तारण के अनुसार ये ऑब्जेक्टिव का एक पॉइंट है। फ्लाई व्हील में क्या होती है? घूर्णन, घूर्णन, गतिज ऊर्जा। इंग्लिश वाले बच्चे क्या बोलेंगे? Rotational kinetic energy, rotational kinetic energy या घूर्णन गतिज ऊर्जा, ठीक है, ये होती है। पिस्टन से फ्लाई व्हील को कौन कनेक्ट करता है? कनेक्टिंग रॉड। पिस्टन जो होता है ये कौन सी पोजीशन से जा रहा है? वन से लेकर टू तक, इन दोनों पोजीशन का नाम होता है, वो आपको इंजन की टर्मिनोलॉजी वाले चैप्टर में बताऊँगा। डीजल इंजन में क्या इस्तेमाल होता है? फ्यूल इंजेक्टर, ठीक है। पेट्रोल इंजन में क्या इस्तेमाल होता है? स्पार्क प्लग, क्योंकि नाम क्या है? स्पार्क इग्निशन इंजन, ठीक है। इस तरीके से पाँच छह तो ऑब्जेक्टिव पॉइंट आपके यहीं पर हैं जो अलग अलग एग्जाम में आए हैं, यही से देख लीजिए, है ना। दाब और ताप एक दूसरे क्या है? समानुपाती हैं। क्यों है? क्योंकि वॉल्यूम क्या हो गया है? कांस्टेंट हो गया है। इसके पहले वाली स्लाइड पे आइए, ये वाला इंजन के प्रकार जो यहाँ पर बने हुए हैं, इसमें क्या है? Petrol, diesel, rocket fuel, two stroke, four stroke, और ये तीन प्रकार हो गए एसआई और सीआई इंजन। ऑब्जेक्टिव का पॉइंट इसमें टाइप ऑफ बर्निंग फ्यूल के अनुसार कितने प्रकार के इंजन होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। पावर स्ट्रोक शक्ति की प्राप्ति के अनुसार कितने प्रकार के इंजन हैं? दो प्रकार के, टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक। यही हमारे सिलेबस में है। वैसे छह और आठ स्ट्रोक भी इंजन बन चुके हैं। अब आते हैं इसके आगे।
और आपको मैंने क्या बताया हुआ, देखिए ऑब्जेक्टिव पॉइंट हर जगह छुपा हुआ है। इस वाली स्लाइड में तो पाँच छह ऑब्जेक्टिव पॉइंट हैं जो आपको मैंने डिस्कस किए। इसके आगे देखिएगा, ये वाला इंजन केमिकल एनर्जी को उष्मीय ऊर्जा में या रासायनिक ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा या केमिकल एनर्जी को हीट एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इंजन बंद आयतन में जलने के सिद्धांत पे काम करता है। ये आपके इंजन का टोटल चैप्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया। और इसके आगे वाली क्लास में इंजन में बहुत कुछ है, जैसे एसआई इंजन का डिस्कशन है। एसआई इंजन में क्या क्या है पहले मैं आपको ये बताऊंगा। फिर इंजन की टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजी हिंदी में क्या बोलेंगे, इंजन की परिभाषाएं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंजन की परिभाषाएं जिस पर इंजन काम करता है, जैसे top dead centre, bottom dead centre, प्रभावी माध्य दाब, ब्रेक मीन इफेक्टिव प्रेशर जिसको कहते हैं। तो ऐसे कर करके बहुत सारी परिभाषाएं भी ऐसी हैं जो इंजन को लेकर आपको स्टडी करनी है, ठीक है। और उस पर आधारित कुछ छोटे ऑब्जेक्टिव पॉइंट्स हैं जो आप क्लास में नोट करते चलेंगे और साथ में हम लोग फिर उस पर ऑब्जेक्टिव सीरीज को भी सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये जो क्लास है आईसी इंजन के चैप्टर में पांच क्लासेस होती हैं, उनकी एक बेसिक क्लास मैंने आपको बताई है। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास समझ में आई होगी। और डिप्लोमा इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स जो ये कह रहे थे कि क्लासेस हिंदी में होनी चाहिए, हमें हिंदी में ही समझ में आता है, मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा हिंदी की ज़रूरत आपको है। और अगर आपको ना समझ में आया हो फिर भी तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं और ज़्यादा हिंदी हिंदी इसके अंदर इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करूंगा। लेकिन अगर इतनी हिंदी भी आपको समझ में नहीं आ रही है तो चिंता का भी विषय है, ये भी याद रखिएगा मेरे दोस्त, ठीक है। तो इतनी हिंदी तो आपको समझ में आनी चाहिए जितनी मैं यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि हिंदी मीडियम का छात्र मैं अभी रह चुका हूँ, इंग्लिश में कन्वर्ट हुआ, कन्वर्ट होने के बाद मैं यहाँ पर पहुँच गया, ठीक है। हिंदी भी इंग्लिश भी आती है, दोनों आता है, दोनों ही पढ़ा रहा हूँ। और ये क्लास दोनों ही प्रकार के बच्चे देखेंगे, Hindi medium, English medium. English medium वालों को अगर शिकायत है तो मैं उनसे ये कहूँगा कि आप हिंदुस्तानी हैं और आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों मिक्स क्लास में बात समझ में आनी चाहिए। दोनों ही लोगों के लिए ये क्लास, ये क्लास हिंदी और मीडियम दोनों ही लोगों के लिए बराबरी से इंफॉर्मेटिव है। ऐसा डिजाइन ही किया है मैंने, मुझे पता है this is the best suited class for the both type of student, दोनों ही प्रकार के स्टूडेंट्स को सूट करेगी। ऐसा ही मैंने लैंग्वेज एंड कंटेंट को डिजाइन किया ही है। और मुझे नहीं लगता है कि इसको देखने के बाद आप ऐसा कह सकते हैं कि ये इंग्लिश वालों के लिए है या दोनों के लिए बराबर से न्याय हो रहा है। कैसे न्याय हो रहा है? जैसे श्री कृष्ण ने किसके लिए किया था? जब श्री कृष्ण गए कहाँ? दुर्योधन के यहाँ, हस्तिनापुर। तो वहां जाके क्या बोले?
हे धृतराष्ट्र, दो न्याय अगर तो आधा दो, जैसे हम दे रहे हैं। दो न्याय अगर तो आधा दो, उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएँगे, परजन पर असी ना उठाएँगे, पर दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज का ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो असाध्य था उसे साधने चला, जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है ना। तो यहाँ पर क्या था, पहली लाइन पढ़कर हम जो मैंने कविता की सुनाई क्या था, दो न्याय अगर तो आधा दो और उसमें भी यदि बाधा हो, तो यहाँ पर मुझे कोई बाधा ही नहीं है और मैं न्याय आधा दे रहा हूँ, ठीक है। तो लैंग्वेज में दोनों ही प्रकार के वर्ड्स को इस्तेमाल किया गया है, इंग्लिश और हिंदी, सबकी हिंदी बताते हुए हम आगे बढ़े हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास बहुत ही अच्छे से इंफॉर्मेटिव लगी होगी। और आईसी इंजन की ये मात्र एक छोटी सी इंफॉर्मेटिव क्लास थी जो दो पार्ट में मैंने बनाई है। एक्चुअली पहले पार्ट में ही ये क्लास बनी होती, बट हमारे कंप्यूटर के अंदर कम से कम हज़ार से ज़्यादा क्लासेस लोड हो चुकी हैं, इसकी वजह से उसकी मेमोरी खत्म हो गई थी और 40 मिनट की क्लास होने के बाद अचानक से वो खत्म हो गई, मुझे पता भी नहीं चला। तो ये सेकंड क्लास उसी के तारतम्य में आगे की तरफ आपके पास है, तो इसको आप देखिएगा और अपनी राय जरूर दीजिएगा, और आपकी राय बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कोई चीज़ अच्छी लगे दूसरों तक शेयर करिए, मैक्सिमम लोग क्लास में आए, पूछें और आप लोग अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन इस क्लास से पाएँ। इसी उद्देश्य के साथ मैं इस क्लास को मैंने डिज़ाइन किया है और उम्मीद करता हूँ कि एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की इस प्लेटफॉर्म पर आप लोग अधिक से अधिक सीखेंगे, और इसी उम्मीद के साथ मैं इस क्लास को बंद करता हूँ। और नेक्स्ट क्लास में I I am welcoming you for the next class in the story and glory of branch agricultural engineering. Very very thank you for watching this video. Bye bye, Shabba khair, and we will meet again. फिर से मिलेंगे।